मुख्य मंत्री योगी आदितिनात ने कहा कि बार्ड प्रभावित छेत्रों में पीड़ितों की मदद के लिए केंडर्वा राजसरकार पूरी ततपरता से जुटी हुई है बार्ड पीड़ितों की भरपूर मदद सुनिश्चित करने के लिए तीन दिनों से वस्वेम प्रभावित जन्पदों का दौरा कर रहे हैं इसके साथ ही मंत्री समूह भी दौरा कर राहस्तकारियों की निगरानी में जुटा हुआ है सीम योगी स्चुकरवार को सह जन्पदों के बार्ड प्रभावित गाओं का हवाई सर्वेक्षन करने के बाद मुरारी इंटर कॉलेज में बार्ड प्रभावित लोगों से मुलाकात कर रहे थे इस दौरान उन्होंने बार्ड प्रभावितों से बातचीत कर राहत सामगरी का वित्रन किया प्रभावितों को भरुसा दिलाया कि संकट के हर समय में सरकार उनके साथ है मोकी मंत्री ने कहा कि बार प्रवायत चेटर के लोगों तक राहत वाहर प्रकार का सहयोग उपलब्द हो इसकी समीक्षा के लिवा तीन दिन से दौरे पर हैं बहराईच, श्रावस्ती, बलरामपूर, गोंडा, अयोध्या, सिर्धार्टनगर, बस्ती, संतकबीन नगर, गोरकपूर के दक्षांचल, महराज गंज, कैम्पियर गंज होते वे वा सहजनवा आये हैं उन्होंने कहा कि अब बाड़ आज समय है, अकसर अगस्त तंबर माह में ही बाड़ की समस्या आती थी पहली बार अक्चूबर में बाड़ की तरास्ती जेली पड़ रही है, इससे जनजीवन तो प्रभावित हुआ ही है, बाड़ और अतिवरिस्टी से फसलों को भी काफी नुकसान पहुचा है उन्होंने कहा कि प्रशासन को निर्देशित किया गया है कि जन लोगों के मकानों में पानी घुस चुका है, उन्हें कम से कम दो बार भोजन उपलब्द करानी की विवस्ता सुनिश्चुत की जाए साथ ही जो लोग भोजन बना सकते हैं उन्हें प्रयाप्त मात्रा में रासन समगरी उपलब्द कराई जाए सीम योगी ने बताए कि बार पीड़तों को दो तरह की किट में दी जा रही है रहा समगरी किट में दस किलो चावल, दस किलो आचा, दो किलो अरहर दाल, आधा किलो नमक, 250 ग्राम हल्दी, 250 ग्राम मेर्च, 250 ग्राम सबजी मसाला, एक लीटर रिफाइन टेल, पांच किलो लाई, दो किलो भुना चना, एक किलो गुर, दस पैकेट बिसकुट, एक मुंबत्ती दो नहाने का साबुन शामिल है, इसके अलावा, दस किलो आलू, पांच लीटर केरुसिन, पांच लीटर छमता के दो जरीकेन, पंद्रा गुरे दस फीट की एक तारपोलीन सीट भी दी जा रही है, इसके साथी पश्वों के चारी की विवस्ता सुनेश्चित क कराने के लिए प्रती परशू प्रती दिन पांच किलो चारा उपलब्दे कराने का निर्दीश भी प्रशासन को दिया गया है, मुख्य मंटरी ने कहा कि साप, बिच्छु या जंगली जानवरों के काटने पर इंजेक्सिन की उपलब्दता भी हर जगा सुनेश्चित करा दी गई है, सीम योगी ने कहा कि बार के चलते जन्हानी होने पर पीरित परिवार को चार लाख रुपए का मुआफ़ा ततकाल उपलब्दे कराने तथा अंग भंग होने पर दो लाख पचास हजार रुपए तक कि सहायता राशी उपलब्दे कराने की विवस्था बनाई बार से जिनके मकान चतिगरस्त हो गए हैं उन्हें मुख्यमंटरी आवास योजना के तहत आवास देने या मकान बनवाने के लिए एक लाख बीस हजार रुपए देने का निर्देश दिया गया है आंसिक चतिगरस्त मकानों के लिए भी आपदा रहत को से मदद दी मुख्यमंटरी योगी आदी तिनात ने कहा कि बार के चलते पशों की हानी पर भी मुआफ़ज़ा दिया जाएगा दुधारू पसु गाएं भैस आदी के मरने पर 37,500 बकरी भीर सूर के मरने पर 4,000 गैर दुधारू पसु ऊठ गोड़ा आदी के मरने पर 32,000 बच्छला गधा टट्टू आदी के मरने पर 20,000 रुपए की दर से पसु पालकों को सहता रासी दी जाएगी लोगों को संक्रामक बिमारियों से बचाने के लिए सुक्षिता सेनिटाइजेशन और छड़काओं का अभियान युद अस्तर पर सुरू किया जाए या कारे तब तक जारी रहे जब तक जमीन पूरी तरह सूख ना जाए गाओं में किसी तरह की गंदगी ना रहे इसके लिए ग्राम पंचैत अभी से तयारी करे और प्रशासन इसमें सहयोग प्रदान करे उन्होंने कहा कि इसके साथ ही दिवाली से पूर आविलंब छटी ग्रस्त सरकों की मरमत वा बिजली आपूर्ती बहाली की विवस्ता सुनिश्वित कर ली जाए दिवाली आने तक हर गाओं में बहतर आवा गमन की सुविदा हो तथा सभी गाओं जगमक हो इस औसर पर भाजपा के छेत्री अध्यक्ष एवं M.L.C. डॉक्टर धर्मेंद्र सिंग, विधायक प्रदीप शुकल भाजपा जिला अध्यक्ष विदिस्टिर सिंग, पूर विधायक देव नारायन उर्फ जीम सिंग आदी मौजूद रहे इस संबंद्बे गुरपूर दियों से बात करते वे राहसा मगरी पाने वाले सर्वजीत, हरदेशी, किरन भारती इवं विमला तथा S.D.M. सहजनवा सुरेश रायने कहा बारता सर्वजीत, स्बंद्द्दध मौजद मौजद is विपायते हम एатели संबंद्द्द रवूर योर दिन रो ज सकति में झाला जो झाला नारा है झाल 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 आपनों जो भी आपनों को भोजर्स दिया जा रहा है खाने के उपरान आपनों फिर्सों के मदद के लिए निरंतर गैवासा सुनिश्चित करा रहे हैं इनको आप अब कन्चारियों को यहिन देसे किये है कि आप इनोगी में जोगी का सागत है साधीनमा में जोगी जी का सागत है सागत है वह सागत है राम बचले जाएंगे भाह को पीछे रखेएंगे अब कुछा है? आन्यूए गोड़ो लेने उनको मारा लेगा दूरैने दूरैने केसे जाएंगे कारिए कार मारी है आपशाल के बाबा जाए जाता है अप्ये से खहलो बोग है जाए दूरना जाए एक जाए प्रुक्तर प्रदेश के यसस्वे मुख मंत्रे जा करके उनका परिचया और स्रम घ्रीक करिक्त स्वेख मेरे सुसिए यह उनका पैसा कि अ जीजिए घुट हमने का रखना पैसा रखना को stand सिंगी पुर्विधायक सहित मंचासीन समीत अतितियों उत्तर प्रदेश में कोई भी समस्या करोना काल से लेकर कोई भी संकताया है बारता कुझ महाराजी उत्तर प्रदेश की जन्तर इसी रिविक के हमारे सहयरवा विदान सवा में कुझ महाराजी भार फीर्टों को राट सामाधरी बार्टे के लिए अभार वक्त करता हूँ कुझ महाराजी का सभी को धन्याद अनुन मैं कुझ महाराजी से निवेदन करूगा कि महाराज दर्देश में पार्टी जन्ता पार्टी के छेत्री अध्यक्स और विधान परिशत के सदस्य डॉक्टर धर्मिंद सिंग्जी लोगत्री अध्यक्स से प्रदीब शुकला जी जला के अध्यक्स से विश्टिर सिंग्जी पूर विधायक से देम नैड प्रफ जेम सिंग्जी बारती जन्ता पार्टी के परिश्टनेता से रामजयन मोरे जी पूर बलाग पर्मुग राम परकास शुकला जी जिला महामंत्री अटी सिंग्जी नागेंदर सिंग्जी बलाग पर्मुग दिली प्यादो जी बलाग पर्मुग से जन्वा कमुदीप नरायन जी बलाग पर्मुग पाली ससी परताब सिंग्जी नरेंतर शुफल जी, उदैभान सिंग्जी और उपस्तित सभी बार पेडित सभी परिवार के सदस्यगण भाईयों पहनों मैं पिछले तीन दिनों से प्रदेश के बार प्रभावित छेत्रों का ही दौरा कर रहा हूँ मैं राईज, स्राबस्ती, बल्लामपूर, गोंडा, अयोत्या सितार्थनगर, संतकवी नगर, बस्ती और गोरकपुर के दक्षनांचल के दोरे के बाद आज मैंने महराज गंज कैम्पियर गंज के बाद आज मैं सहिजनवा मैं आया हूँ और समय बाड है ये समय बाड के लिए नहीं था अक्सर अगस्त और सितंबर मा में ही बाडाती थी पहली बार अक्टूबर महिने में भी बाड के इस दरास्ती को जेलने के लिए हम सब को मजबूर होना पड़ा है न केवल जन जिवन प्रभावित हुआ है बनकी बाड के कारण फसलों को भी भारी नुक्सान हुआ है अतिपरिस्टी के कारण भी भारी नुक्सान हुआ है और उन सब का सर्वेक्षन करने पेड़तों को ततकाल राहत सामगरी वित्रन करने और प्रतीएक जगे समिक्सा के दिश्य मैं स्वयम भी जा रहा हूँ और प्रभावी छेत्रों में हमारे मंत्री सुमों भी दोरा कर रहे है राहत कारे की निगरानी कर रहे है अमने पहले कह रखा है कि जिन घरों में पानी गुश चुका है भोजन नहीं बना सकते वहाँ पर ततकाल उन सभी परिवारों को एक बिवस्था दी जाए कि वहाँ पर भोजन की उनको दो समय भोजन मिल सके तक यह बिवस्था तो करनी ही है साथ-साथ जहाँ पर लोग अपने घरों में बोजन मना सकते है वहाँ पर उन सभी परिवारों को 10 किलो चावल, 10 किलो अटा, 10 किलो अलू, 5 किलो लाई, 2 किलो सुखा चना और 2 किलो अहर की दाल, रिफाइंट तील, नमॉक, मिर्च मसाले, केरोसीन समेर घर की सभी परकार की उन आउस्षकताओं के लिए आउस्षक सामाक्री उपलब्त करवाएं इसके साथ ही जिन लोगों के मकान च्छतिकरस्त हो गये हैं उन लोगों को अगर मकान पुरी तरह च्छतिकरस्त हो गया है तोने मुख्यमंत्री आवा स्योजना में एक लाग पीस हजार रुपे की साहता आंसी ग्रूप से हुआ है तो सेवी उसी परकार की साहता आपदा राहत पोस से ततका लुपलब्त करवाने की निर्देश दे गये है इसके साथ ही यह भी व्योस्ता बनाई गई है कि पृतिक उन सभी परिवारों को जो अगर किसी परिवार में आपदा के कारण कोई चनहानी हुई हो तो चार लाग रुपे की साहता उस परिवार को ततका लुपलब्त करवाने की निर्देश दे गये है पसु हानी पर भी तो धारू पसु है गाय भैस तो उस पर 37,500 तक भेड बकरी आदी के लिए 32,000 तक अन्य पसु के लिए भी इसी परिकार की सुर्धा की विवस्ता की गई है कि इनकी हानी होती है तो उसके लिए भी ततकाल साहता अपलब्त कराएं साप के काटने, बिच्छो के काटने, जंगली जानवरों के द्वारा पे नुकसान पहुचाने की सकायते आती है वहाँ पर उसके इंजेक्शन के साथ ही अन्य सामाकरी भी उन्हें उपलब्त कराएं जा सके ये भी बिवस्ता बिवस्ता हर एक जगे उपलब्त कराई गई है अब फस्नों के जो नुकसान हुआ है अती परिष्टी के कारण उसका सर्वेक्शन के भी निर्देश दे गए हैं जिससे प्रते एक परिवार को जो भी कियनास किसान है उनको हम इसकी साहता उपलब्त करवा सके आज के दिन पर मैं आप सब के प्रते आपको अस्वस्त करने के लिए आया हूँ कि सरकार केंदर और राज्य सरकार आपके सा आप में हैं आपको हर संबव सहयोग करेगी हम सब को भी ध्यान रखना होगा बाड़ का पानी अगले दो तीन दिन के अंदर निकल जाएगा उसके बाद हमें स्वच्छता पर ध्यान देना होगा साब सफाई स्वच्छता सिनिटाइजेशन चिटकाव प्यापक पैमानी प चूक न जाए क्योंकि बिमारी का खत्रा बना रहेगा और इसलिए दिपावली के पहले पहले हम सच्छता पर विशेश ध्यान देते हैं पहले होता था दिपावली के असर पर रंगाई पुताई का कारे होता था गंदगी दूर भगाए जाती थी फिर घरों में तिपोत्स होता था हमें उसी प्रकरिया को आगे बढ़ाना पड़ेगा सापसफाई की बिवस्ता गाओं में भी घर में भी हर जगे है गाओं में कहीं भी गंदगी न रहे इसके लिए ग्राम पंचायत तेयारी करे प्रसासन भी उसमें सयूग करे सुचिता का है छिड़काओ का है शि मंदीत संस्ताएं अबिलंब उन सड़कों के निर्मान के कारे को भी आगे बढ़ा दे जिससे देपावली के पहले लोगों के लिए पहतर आवा गमन की शुग्दा हो जिन गाओं में बिजली बादित हो गई वहाँ बिजली पहाल करने की विवस्ता हो जिससे लोगों को ब संबाव भरपूर मदब करें के धन्यवाद जाहिए सर्वीट बहुत अच्छा मिला चावल रासन जी हो सब ये सब मिल गया है आप लोग लंच कर लिजे लंच करने के पाट वहा रखिए गया तैकर दग कर आई साइथ क्या कारा है बूलें सर्व सर्व ब्यवस्ताओं के सब पूछे एं सब चिश्श अरदेशी सब समान मिज दिया कैसा लग रहा है किरल भारती पुत्री को लिया बहुत अच्छा लग रहा है कि इति प्रिट ऐसे बहुत अच्छा लग रहा है कि बहुत अच्छा लग रहा है आपक द्रोस्ता है गाड़ी से ले जाने के लिए समान ने बोले हैं माने मुखमंत्री जी की उपसिति में कुल 500 लोगों को राहत किट बाटा गया है माने मुखमंत्री जी ने लाइनों में घूम करके लोगों से बात भी किया और सामान की क्वालिटी के बारे में पूछा है और उनकी वो प्रशाषन द्वारा दी गई शुर्धाओं के बारे में भी जानने का प्रयास किया है और सब कुछ अच्छा मिला हम लोग का पूरा प्रयास है कि 15 गाओं हमारे प्रभावित हैं जिसमें 8 मेरूंड हैं आठ मेरूंड में हम लोग रासन लगबख बांड चुके हैं सेस गाओं में भी हम लोग दो दिन के अंदर संकुन रासन बितरित कर देंगे और अभी भी लगातार हम लोग छेत्र में भ्रमण कर रहे हैं लेकपाल हमारे प्रतदीन सूचना देते हैं अगर कोई गाओं ज्यादा प्रभावित होता है तो उसमें ततकाल शाहता उकलत कराई जाती है राहत किट और खाने की सामगरी भी बितरित किया जाता है मेटकल विभाग द्वारा प्रतदीन गाओं उन गाओं में रमण किया जा रहा है मोबाइल बैन लेकर के वो लोग दवा का भी दे रहे हैं पशुची किस्सा विभाग द्वारा भी ठीका करन किया जा चुका है इसके अलामा भी कांटिन्यू मुव्मेंट कर रहे हैं कहीं अभी चारे उगरे की कमी नहीं है सब ठीक है और लगतार हम लोग 17 रखे होगे हैं यह रासन दस दिन का है और दस दिन के बाद हम लोग अगर इसी तरफ से रही तो दुबारा फिर माठेंगे